अपने Ayurvedic franchise business की Marketing और promotion कैसे करें। डॉक्टरों, केमिस्टों, फार्मेसियों और वैद्य हकीमों के बीच अपने Ayurvedic franchise PCD business marketing और promotion के यहाँ सुझाव दिए गए हैं कि आप कैसे अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हो। नंबर एक, अपनी टारगेट ऑडियंस के बारे में स्पष्ट रहें। आप अपने Marketing प्रयासों से किस तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं? एक बार जब आप जान जाते हैं कि आपकी टारगेट ऑडियंस कौन है, तो आप उन्हें आकर्षित करने के लिए अपने Marketing मैसेज को तैयार कर सकते हैं। नंबर दो, अपने उत्पादों और सेवाओं के लाभों पर ध्यान दें। आपके उत्पाद और सेवाएं उनके रोगियों के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में कैसे मदद कर सकते हैं। नंबर तीन, अपनी यूएसपी के बारे में स्पष्ट रहें। आपके बिजनेस को प्रतिस्पर्धा से अलग क्या बनाता है? आप कौन से लाभ प्रदान करते हैं जो अन्य बिजनेस नहीं देते? नंबर चार, पेशेवर और विश्वसनीय बने। डॉक्टरों, केमिस्टों, फार्मेसियों और वैद्य हकीमों के लिए Marketing करते समय प्रोफेशन और विश्वसनीय होना महत्वपूर्ण है। इसका मतलब है उच्च गुणवत्ता वाली सामग्रियों का उपयोग करना और ऐसे किसी भी दावे को करने से बचना जो साक्ष्य द्वारा समर्थित नहीं है। नंबर पाँच, अपने Marketing संदेशों को सुसंगत रखें। आपके Marketing संदेशों को आपकी वेबसाइट, सोशल मीडिया और विज्ञापन सहित सभी चैनलों पर सुसंगत होना चाहिए। इससे आपके बिजनेस के लिए एक मजबूत ब्रांड पहचान बनाने में मदद मिलेगी। नंबर छह, अपने परिणामों को ट्रैक करें। अपने Marketing प्रयासों के परिणामों को ट्रैक करना महत्वपूर्ण है ताकि आप देख सकें कि क्या काम कर रहा है और क्या नहीं। इससे आपको समय के साथ अपनी Marketing रणनीति को अनुकूलित करने में मदद मिलेगी। नंबर सात, धैर्य रखें। डॉक्टरों, केमिस्टों, फार्मेसियों और वैद्य हकीमों के साथ प्रोफेशन रिलेशनशिप बनाने में समय लगता है। रातों रात परिणाम आने की उम्मीद न करें। धैर्य रखें और अपने Marketing प्रयासों में लगातार लगे रहें। इन युक्तियों का पालन करके आप डॉक्टरों और दवा विक्रेताओं के बीच Ayurvedic दवाओं का प्रभावी ढंग से Marketing और promotion कर सकते हैं और अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं। Marketing और promotion के कुछ उदाहरण। एक ब्रोशर या फ्लायर बनाएं जो आपके उत्पादों के लाभों पर प्रकाश डालता हो। इसे डॉक्टरों और केमिस्टों को वितरित किया जा सकता है या इसे सीधे उन्हें मेल किया जा सकता है।
एक वेबसाइट बनाएं जो आपके उत्पादों और सेवाओं के बारे में जानकारी प्रदान करे। इस वेबसाइट को सर्च इंजनों के लिए अनुकूलित किया जाना चाहिए ताकि जब लोग Ayurvedic दवाओं से संबंधित कीवर्ड खोजें तो यह दिखाई दे। सोशल मीडिया विज्ञापन चलाएं जो डॉक्टरों और केमिस्टों को लक्षित करते हो। इन विज्ञापनों का उपयोग आपके उत्पादों और सेवाओं को बढ़ावा देने और आपके ब्रांड के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए किया जा सकता है। उद्योग कार्यक्रमों और सम्मेलनों में भाग लें। यह डॉक्टरों और केमिस्टों के साथ नेटवर्क बनाने और उद्योग में नवीनतम रुझानों के बारे में जानने का एक शानदार तरीका है। डॉक्टरों और दवा विक्रेताओं को अपने उत्पादों के निःशुल्क नमूने प्रदान करें। यह उन्हें आपके उत्पादों को आजमाने और यह देखने के लिए प्रेरित करने का एक शानदार तरीका है कि वे अपने रोगियों को कैसे लाभ पहुंचा सकते हैं। डॉक्टरों और केमिस्टों के लिए शैक्षिक सेमिनार आयोजित करें। इन सेमिनारों का उपयोग उन्हें Ayurvedic दवाओं के लाभों के बारे में शिक्षित करने और उनके सवालों के जवाब देने के लिए किया जा सकता है। विभिन्न प्रकार की Marketing और प्रचार रणनीतियों का उपयोग करके आप अपनी टारगेट ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं और अपनी Ayurvedic दवाओं को प्रभावी ढंग से बढ़ावा दे सकते हैं।